तो चलिए बच्चा लोग शुरू करते हैं मिसलेनियस सीरीज का ना thirteen question and the question is if three zeros of a polynomial, ये की पॉलिनोमियल क्या है, x to the power four minus x cube plus three x are zero root three and minus root three, then find the fourth zero. देखिए क्या है, कह रहा है ना कि तीन जीरोस दे दिया गया, एक पॉलिनोमियल है, ठीक है, ये पॉलिनोमियल है और इस पॉलिनोमियल का तीन जीरो में एक जीरो है एक्स जीरो, दूसरा जीरो है रूट थ्री और तीसरा जीरो है माइनस रूट थ्री। अब हमें कहा जा रहा है ना कि चौथा जीरो बताइए, इसका हाईएस्ट डिग्री क्या है, चार है, इस पॉलिनोमियल का हाईएस्ट डिग्री फोर है। इसका मतलब क्या होगा ना, इसके टोटल जो है ना चार पॉलिनोमियल, चार यानी कि जीरोस मिलेंगे इस पॉलिनोमियल के, ठीक है। तो चलिए लेट कर लेते हैं कि ये पी एक्स जो है ना वो कितने के बराबर है, let P x is equal to x का पावर फोर माइनस एक्स का power three minus plus three x, ठीक है। इसको एज it is question के अनुसार उतार लिया गया। अब देखिए इसके जीरोस क्या है, यानी कि x क्या है, x एक जीरो है, दूसरा है रूट थ्री है एंड तीसरा माइनस रूट थ्री है। तो x को, x कितने के बराबर है, एक तो जीरो के बराबर है, इसको हम लोग थोड़ी देर के लिए इग्नोर करते हैं और क्या करते हैं ना, x is equal to root three यहाँ डाल देते हैं। अब इसको इस साइड लेके आएंगे तो क्या हो जाएगा, x minus root three is equal to zero, इसके प्लस से इधर साइड लेके आएंगे ये जीरो के बराबर हो जाएगा। सिमिलरली x कितने के बराबर है, माइनस रूट थ्री के बराबर है, माइनस रूट थ्री। अगर इसको इस साइड लेके आ जाए तो ये प्लस का हो जाएगा और इधर आ जाएगा जीरो। तो दोनों साइड में क्या है ना, जीरोस है। अब इसको क्या करते हैं ना, इसको यहाँ पे बिल्कुल इसको यहाँ पे उतार देते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या बन जा रहा है मेरे पास, a minus B और a plus B. अगर ये मेरा a मान लेते हैं और इसको b मान लेते हैं तो फिर ये मेरा a हो जाएगा और ये मेरा b हो जाएगा, यानी a plus b और a minus B कितने के बराबर होता है, a square minus b square के। तो a को बिल्कुल a उतार देते हैं, यानी कि a का स्क्वायर कर देते हैं और ये माइनस यहाँ डाल देते हैं और रूट थ्री का होल स्क्वायर कर देते हैं। तो इस तरह से मेरा ये x हो जाएगा और यहाँ पे आ जाएगा three, root three root three root nine हो जाएगा और वो बराबर हो जाएगा। और इस तरह से x का वैल्यू कितने के बराबर हो जा रहा है, वो x square minus root three is equal to. अब ये जो है ना, ये जो वैल्यू मुझे मिला ना, इससे क्या करते हैं ना, इस पॉलिनोमियल में डिवाइड कर देते हैं, इससे भाग दे देते हैं। तो ये रहा मेरा वो इक्वेशन। इस इक्वेशन को यहाँ लेके आ जाते हैं। यहाँ पे एक टर्म छूट गया है हमारा माइनस थ्री एक्स, ठीक है, एंड प्लस थ्री एक्स, यहाँ भी माइनस थ्री एक्स, ठीक है। इसको ये क्वेश्चन का पार्ट है, ठीक है, क्वेश्चन यही है। तो इसको इस तरह से कर देते और लेके आते हैं, फिर इसको डिवाइड करते एक्स स्क्वायर माइनस थ्री से, तो इसमें एक्स में कितना से मल्टीप्लाई करेंगे मुझे ये मिल जाएगा। तो एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे, अगर एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करते हैं तो ये हो जाएगा मेरा एक्स का पावर फोर हो जाएगा, और फिर ये एक्स और ये माइनस का ये माइनस हो जाएगा, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस थ्री एक्स। अब देखो यहाँ पे ये प्लस है तो ये हो गया मेरा माइनस, ये माइनस है तो ये मेरा प्लस, ये और ये कट गया, ठीक है। अब ये जो है ना ये बिल्कुल माइनस यहाँ पे कुछ नहीं है तो ये माइनस यहाँ पे आ जा रहा माइनस का एक्स क्यूब, ठीक है, ये यहाँ पे उतर जाएगा। और यहाँ का क्या वैल्यू होगा, यहाँ प्लस का एक्स थ्री एक्स स्क्वायर और यहाँ हो जाएगा माइनस का, तो ये भी कट जाएगा, ये और ये दोनों जो है ना वो कैंसिल हो जाएगा। तो बचेगा क्या ऊपर में, बचेगा ये और ये, दोनों को उतार देते हैं, minus x cube plus three, ठीक है। अब ये माइनस एक्स में ना इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो हो गया मेरा माइनस एक्स क्यूब, एंड इसमें इसमें माइनस में मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो ये मेरा प्लस हो जाएगा, यहाँ का ये इस माइनस में इस माइनस में मल्टीप्लाई, इस प्लस में मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा माइनस, इस माइनस में यहाँ वाले प्लस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा मेरा माइनस, और फिर एक्स में एक्स स्क्वायर से मल्टीप्लाई करेंगे एक्स क्यूब हो जाएगा, माइनस में इस माइनस में मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा, और इसमें इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो थ्री एक्स हो जाएगा। अब इसके साइन को चेंज करते हैं, यहाँ पे प्लस माइनस है तो प्लस, प्लस है तो माइनस, अब इसको कैंसिल आउट कर देते हैं, ये जीरो, ठीक है। इस तरह से क्या हो गया हमारा एक वैल्यू आ जा रहा है क्या ये। अब देखिए रिमाइंडर जब जीरो है तो एक्स स्क्वायर माइनस एक्स कितने के बराबर आ जा रहा है, जीरो के बराबर हो गया, ठीक है। कि इससे क्या करते हैं, इससे कॉमन क्या निकल एक्स को निकाल सकते हैं, तो x minus one is equal to zero, तो एक्स ये कितने के बराबर के बराबर हो जाएगा, और ये भी x minus one is equal to zero. इसमें जो है ना, ठीक है, अब ये x minus one is equal to zero, तो ये इधर आएगा तो क्या हो जाएगा एक्स प्लस, तो एक तो हमारे पास x का जीरो तो है ही एक पॉलिनोमियल, एक जीरो, ये तीनों में देखिए पहला जीरो क्या है, जीरो है, पहला क्या, दूसरा क्या है रूट थ्री है, तीसरा क्या है माइनस रूट थ्री है, यानी एक जीरो तो है ही मेरे पास, दूसरा क्या हो गया रूट थ्री है, तीसरा क्या है माइनस रूट थ्री। अब चौथा क्या हो जाएगा, तो चौथा x का वैल्यू कितने के बराबर आ जा रहा है, एक वन के बराबर हो जाएगा, तो चौथा मेरा जो है ना वो वन के बराबर हो जा रहा है, इसको वन का, यानी चौथा पॉलिनोमियल क्या हो गया वन हो गया।
ज़ीरो, सॉरी चौथा ज़ीरो क्या हो गया, वन हो गया। अब इस तरह से हम लोग इसको कर सकते हैं और इस आधार पर बच्चा लोग हम लोग जो है ना एक क्वेश्चन को इस तरह से भी कर सकते हैं। Obtain all G other zeros of a polynomial, ये पॉलिनोमियल है, ठीक है ना, four x square plus six x cube plus x square minus twenty four x minus twenty, if two zeros are two plus two and minus five, तो हमें जो है ना अदर जीरोस, देखिए यहाँ पे हाईएस्ट पावर फोर है, इसके चार जीरोस आएँगे। बिल्कुल इस पैटर्न पे इस मैथ को हम लोग डेवलप कर सकते हैं, ठीक है। अगला जो है ना find all the zeros of a polynomial, ये पॉलिनोमियल दिया हुआ है eight x to the power four plus eight x to the power three minus eighteen x square minus twenty x minus five. If the given, if it's given that two zeros are root under five by two, root under five by two, five by two है रूट के अंदर, एंड सेकेंड है माइनस फाइव बाई टू, तो हमें जो है ना पता करना है, तो इसका भी वैल्यू हमें पता करना। इन दोनों क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व कर सकते हैं सेम पैटर्न पे। अब देखिए एक और आता है ना, कभी-कभी इस तरह से भी क्वेश्चन पूछ देता है, इसको मैं यहीं पे बता देता हूँ। ये लीनियर इक्वेशन से है ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन जो है ना वो लीनियर इक्वेशन से है इसका। देखिए सॉल्व द, ये इक्वेशन को हमें सॉल्व करने के लिए किस तरह से कहा जा रहा है, एलिमिनेशन मेथड से। एलिमिनेशन मतलब काटने वाला, जिसको एलिमिनेट किया जा सके। तो इसको जो है सबसे पहला तो ये इक्वेशन है एक three x minus is equal to two x plus five plus one is equal to, अब इसको जो है ना हम लोग क्या करते हैं ना, इसको चेंज करते हैं थोड़ा सा इक्वेशन। तो क्या करते हैं, three x minus y is equal to seven, two x plus five y. अब इसको इधर करते हैं तो ये हो जाएगा माइनस का वन हो जाएगा। अब इस तरह से क्या करते हैं, इधर वाले को इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं और इधर वाले कोफिशिएंट को इससे मल्टीप्लाई कर देते हैं। फिर से इस टू का यहाँ की x का जो कोफिशिएंट है ना, इससे जो है ना इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं इस इक्वेशन को, और इधर वाले से नीचे वाले इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो क्या हो जा रहा है, यानी टू को इधर और थ्री, इस तरह से सिंप्लीफाई इसको मल्टीप्लाई करते तो मेरा आ जा रहा है six x minus two y plus fourteen, और नीचे वाला में क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा मेरा six x plus fifteen y और माइनस थ्री, ठीक है। अब क्या करते हैं, यहाँ पे प्लस का साइन है तो माइनस साइन चेंज करती है, यहाँ प्लस है तो माइनस, यहाँ माइनस है तो प्लस। अब इस तरह से ये और ये कैंसिल आउट हो जा रहा है, यहाँ माइनस फिफ्टीन वाई और ये टू वाई, तो हो जाएगा मेरा seventeen y is equal to ये प्लस थ्री और प्लस फोर्टीन सेवनटीन। इस तरह से y वैल्यू कितने के बराबर हो जा रहा है, y का वैल्यू माइनस वन के बराबर हो जा रहा है, ठीक है। अब आते हैं इस वन का वैल्यू ना किसी इक्वेशन में वन का वैल्यू रख के y का वैल्यू निकाल देते हैं। तो हम लोग कोई भी रैंडमली या मर्जी है, जो भी हम लोग मर्जी है सिलेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए इस इक्वेशन को लेते हैं, three x minus y is equal to seven, three x minus y equal to seven. इसमें क्या है ना, इसमें जो है ना minus one is y is equal to minus one, तो y के जगह पे माइनस वन, ये साइन वाई जी टी जी, y के जगह पे माइनस वन लिख दिया, ठीक है। अब इसको इस तरह से करते हैं तो यहाँ पे ब्रैकेट को करते हैं तो ये प्लस हो जाएगा, प्लस वन होगा, इसमें इसमें मल्टीप्लाई करेंगे प्लस वन। अब ये इस साइड आएगा तो मेरा इधर जाके घट जाएगा और ये आ जाएगा मेरा सिक्स, सिक्स। तो ये हो गया सिक्स बाई थ्री, यानी कि इधर से इसको काट देते हैं तो इस तरह से आंसर मिल रहा है टू। Thank you बच्चा लोग।